हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूँगी आप सभी के साथ में एक Perfect Brunch recipe जिसमें देसी स्टाइल काले चने की सब्ज़ी बनाऊँगी मैं आलू के साथ में, जो कि बहुत ही उम्दा, लजीज, बेहतरीन सी बनती है। और इसी के साथ मैं शेयर करूँगी आप सभी के साथ में पूरी। इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा, ये फ्लेवरफुल पूरी है क्योंकि इसमें बहुत चीज़ें डली हैं। ये नॉर्मल पूरी नहीं है जो कि काले चने की सब्ज़ी के साथ में बहुत अच्छी लगती है। चलिए कैसे बनाते हैं सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें एक ग्राइंडर जार लेनी है जिसमें तीन चार लाल सूखी हुई मिर्च लेनी है। साथ ही हमें दो प्याज को ना ब्रिस्ता बना लेना है और डाल देना है। इसी के साथ हमें एक टमाटर लेना है और टमाटर को मोटे टुकड़ों में काट कर डाल देना है। साथ ही इसमें हमें दो टेबलस्पून दही डालनी है और इसे ब्लेंड कर लेना है। अब हमें प्रेशर कुकर लेना है और प्रेशर कुकर में सरसों का तेल डालना है, क्योंकि देसी स्टाइल बन रहा है तो यहाँ पे सरसों का तेल ही डालेंगे। तेल जब यहाँ पे अच्छी सी गर्म हो गई है तो इसमें हमें कुछ साबुत मसाले डालने हैं जो कि इसको और अच्छा फ्लेवर देंगे। उसमें तेज़ पत्ता, बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक छोटे चम्मच साबुत ज़ीरा ज़रूर डालिएगा, क्योंकि इन तीनों खड़े मसालों की वजह से चने की जो सब्ज़ी है ना वो बहुत अच्छी बनती है। एक अलग सी खुशबू आती है, आप डाल कर देखिएगा। तड़के में डालेंगे फ्लेवर आने लगेगी तो इसमें प्याज डाल दीजिएगा और प्याज को ना सुनहरा होने तक भून लीजिएगा। देखिए प्याज गोल्डन हो गई है तो इस पॉइंट पे इसमें हमें लहसुन अदरक की पेस्ट दो छोटे चम्मच डालनी है और डालकर इसे बहुत अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लेना है। लहसुन अदरक को हमें आधे से एक मिनट तक अच्छे से भून लेना है जिससे इसकी रॉ स्मेल ख़त्म हो जाए। और जैसे ये भुन जाता है, इसमें आपको याद होगा हमने बिगनिंग में मसाला पेस्ट बनाया था, वही मसाला पेस्ट आपको यहाँ पे ऐड कर देना है। जब ये मसाला पेस्ट हमने डाल दिया है इसमें, तो डालने के बाद में इसको थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लीजिए, क्योंकि ये मसाला थोड़ा लग रहा है। तो अभी यहाँ पे मसाला लगे नहीं, इसलिए मैंने थोड़ा पानी डाल दिया। और अब इसमें हमें मसाले ऐड करने हैं जो कि कुछ पिसे हुए मसाले होंगे, जिसमें आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटे चम्मच हमें धनिया पाउडर डालना है, भुना और कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर एक छोटे चम्मच, काली मिर्च का पाउडर आधे छोटे चम्मच, नमक एक बड़े चम्मच या टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और अब इसमें डालिए गरम मसाला जो कि मेरा होममेड है, आप रेडीमेड भी ले सकते हैं, लेकिन ये गरम मसाला घर का बनाया हुआ है तो इसकी खुशबू कुछ अलग होती है। आप बनाकर देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत अच्छा लगेगा। मैंने रेसिपी डाली है, चेक ज़रूर कीजिएगा। देखिए इस मसाले को ना तेल छोड़ने तक मैंने कुक कर लिया है और बहुत अच्छे से मसाले की भुनने की खुशबू आ रही है और पूरा ऑयल सेपरेट हो गया है। तो इसी तरह से हमें ढक्कन लगाकर मसाले को अच्छे से भून लेना है जब तक पूरा पूरा ये मसाला दानेदार नहीं होने लगे और इसमें से तेल नहीं छूटने लगे। जब इस तरह से मसाला भुन जाता है तो आपकी जो सब्ज़ी का टेस्ट और फ्लेवर होगा ना वो जस्ट डबल हो जाएगा और बहुत ही अच्छा जायकेदार सब्ज़ी बनती है। तो यहाँ पे देखिए मसाला भुन गया है। तो अब मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ कि हमारे जो चने हैं वो मैं डाल दे रही हूँ। तो सारी रात मैंने चने को ना भिगो दिया था और बहुत अच्छे से ये सोख हो गए, तो यहाँ पे डाल दिया है। इसी के साथ मैं इसमें आलू भी डाल रही हूँ। तो दो तीन मीडियम साइज़ का मैंने आलू लिया है जिसको डाइसेस में काट कर यहाँ पे डाल दिया है, क्योंकि आलू चने की सब्ज़ी साथ में जब बनती है तो इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है। अभी यहाँ पे जो मसाला है ना उसके साथ में इसे बहुत अच्छे से मिलाकर मिक्स कर दीजिए। तो दो तीन मिनट तक हमें मसालों के साथ में चने आलू को भून लेना है।
जब ये अच्छे से भुन गया है तो इसमें हमें पानी डालना होगा। तो यहाँ पे जो सब्ज़ी बन रही है बहुत ज़्यादा रनी नहीं बनेगी, बिल्कुल मीडियम कंसिस्टेंसी रखूँगी मैं, इसीलिए मैंने तकरीबन दो से ढाई ग्लास पानी यहाँ पे डाला है। आप भी इतना ही डालिएगा या जितना आपको तरी पसंद है उस हिसाब से डालें और डालने के बाद में इसे प्रेशर कुक कर लीजिए, क्योंकि ये चना है प्लस आलू है तो इसे हम लगातार पाँच छः विसल ले लेंगे मीडियम हाई फ्लेम पे। जब तक सब्ज़ी रेडी हो रही है, मैं इसके साथ खाने के लिए एक पूरी बनाती हूँ जो कि Brunch में सर्व करने को बहुत अच्छी है। तो इसके लिए मैंने ना यहाँ पे गेहूँ का आटा लिया हुआ है, साथ ही मैंने एक कप मैदा लिया हुआ है, मिलाकर मैं बना रही हूँ, जिससे बहुत अच्छा लगेगा। आप सिर्फ गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं। अब इसमें हमें अजवाइन डालनी है आधे छोटे चम्मच, बिल्कुल थोड़ा सा हमें कलौंजी डालनी है। इसी के साथ मैं इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ मैं इसमें हल्दी पाउडर क्वार्टर टी स्पून ऐड करूँगी। और अब इसमें मैं हींग पाउडर ऐड कर रही हूँ जो कि ऐसे फटीरा है, मैंने चौथाई चम्मच डाली है। नमक एक चम्मच डालिएगा या टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और अब यहाँ पे इसे बिल्कुल अच्छे से मिला दीजिए। ये देखिए हमारा जो आटा है बिल्कुल अच्छे से मिल गया है और मसालों का अच्छा फ्लेवर इसमें आ गया है। तो इस पॉइंट पे हमें एक पेस्ट तैयार करना है। पेस्ट बनाने के लिए मैंने मूंग की दाल ली हुई है जिसको मैंने भिगो लिया था। तो मैंने तकरीबन ना वन फोर्थ कप दाल ली थी, तकरीबन दो तीन चम्मच, और उसमें चार पाँच लहसुन की जवें और दो हरी मिर्च डालकर पेस्ट बना ले रही हूँ। दाल का खुद का पानी था इसीलिए बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है। इस तरह का पतला कंसिस्टेंसी का दाल को ग्राइंड कर कर यहाँ पे जो मिलाकर आटा रखा हुआ है उसमें डाल दीजिए। साथ ही इसमें कुकिंग ऑयल डालिए दो बड़े चम्मच और अब इसे बिल्कुल अच्छे से मिलाकर गूँथ लीजिए। यहाँ पे पानी की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, दाल का खुद का मॉइस्चर होता है उससे डो बहुत अच्छा लग जाता है। और अगर ज़रूरत पड़े तो यहाँ पे आप पानी ले लीजिएगा, लेकिन ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि डो और जो आटा है और जो दाल की कंसिस्टेंसी है बराबर रखी है मैंने। अभी देखिए डो रेडी हो गया है, इसे साइड पे कर लेते हैं। और सब्ज़ी बहुत अच्छी सी गल चुकी है, चने ने छः सात विसल लगा दिया है। तो यहाँ पे मैं इसे चेक कर लेती हूँ और ये देखें फ्रेंड्स कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त आलू चने की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। जैसे ही मैंने प्रेशर कुकर के लिड हटाई है बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है और कमाल की सब्ज़ी बनी है। एक बार इस मेथड से ना ये आलू चने की सब्ज़ी ट्राई कर कर देखिएगा। अगर आपको कुछ समझ भी नहीं आ रहा है तो ये चना आलू की सब्ज़ी एक बार ज़रूर बना लें। देखिए ऊपर से गार्निश कर रही हूँ मैं हरे धनिए के साथ में और ये ज़बरदस्त धमाकेदार सी हमारी काले चने की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है फ्रेंड, जिसे आप एक बार मेरे मेथड से बनाकर देखिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। आप एक रोटी के बजाय चार रोटी खा लेंगे। आप इसे ना स्टीम राइस के साथ में भी खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। साथ ही आप इसको पराठे के साथ में भी खा सकते हैं, लेकिन मैं तो इसके साथ में खाने के लिए पूरियाँ बना रही हूँ। देखिए लोइयाँ बनाकर रेडी कर ली मैंने और अब लोई को हमें पकड़ लेना और इसी के साथ बेलन पे इसे हमें बेल लेना है। थोड़ा आपको बेलने में सूखा फ्लावर लगेगा, बस हल्का सा लगता है, तो उसे लगा कर बेल लीजिएगा और सारी की सारी पूरी को ना एक साथ बेल कर रख लीजिए। मैंने भी ऐसे ही किया, सारी पूरियों को ना एक साथ बेल लिया, जिससे फ्राई करने में बहुत आसानी होती है और ये चिपकती भी नहीं है आपस में पूरियाँ। देखिए सारी पूरी को मैंने पतला बेल लिया है और अब मैं एक एक पूरी गर्मा गर्म तेल में डालती जा रही हूँ और इसे फ्राई करती जा रही हूँ। जैसे जैसे मैं पूरियाँ डाल रही हूँ ना फ्रेंड्स, ये बिल्कुल पफअप हो रही हैं, फुली फुली सी बन रही हैं, क्योंकि मैंने तेल का टेम्परेचर बहुत अच्छा रखा है। हाई फ्लेम पे इसको गर्म कर लिया, तभी मैंने पूरी डाली है। अगर आपकी भी पूरी फुली फुली नहीं बनती है, पुचक जाती है, तो ये टिप आप ज़रूर फॉलो करें कि जब भी आप पूरी फ्राई कर रहे हो ना उसको तेल को बहुत अच्छे से गर्म कर लीजिए, पूरी को बराबर इवन बेलिएगा, कहीं पर से पतला, कहीं पर से मोटा मत बेलिएगा, वरना ये बराबर फूलेगी नहीं। तो अगर आपको पूरा अच्छे से पूरी को फुलाना है तो उसे बेलने में भी ध्यान देना पड़ेगा और साथ ही तेल को बहुत अच्छा गर्म करना होगा और करछी को भी अच्छे से हैंडल करना, चलाना है, जिससे तेल ना इसके ऊपर अच्छे से बराबर पड़े और पूरी फूलकर ऊपर उठ जाए। तो यहाँ पर देखिए हमारी गर्मा गर्म बेहतरीन सी फुली फुली पूरियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं, जो कि काले आले चने की सब्ज़ी के साथ में बहुत अच्छी लगती है। तो बस इसी तरह से आप सारी पूरियों को फ्राई कर लीजिए, फुली फुली सी पूरियाँ और गर्मा गर्म ये सब्ज़ी के साथ में बहुत ही कमाल की लगेगी। तो Brunch हो, लंच हो या डिनर हो, आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मज़े की बनती है। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, वीकेंड्स को ट्राई कर सकते हैं या कभी भी आपको दिल हो, छुट्टी का वक्त चल रहा है तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा मज़े की लगती है। कैसी लगी आपको रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी मेरे चैनल पर डली हुई है फ्रेंड्स, तो अगर आपने नहीं देखी है तो जाए देखें, चैनल विजिट करें, वहाँ पर कुछ अच्छा नहीं आपको ज़रूर मिलेगा, जो कि उम्मीद है आपको पसंद आएगा। सब्ज़ी की रेसिपी बिल्कुल अलग तरह से मैंने बनाई है, जो कि आपको बहुत अच्छी लगेगी। साथ ही मैं इसके साथ में ना ठेचा भी सर्व कर रही हूँ, जो कि हरी मिर्च की मैंने बनाई थी, तो उसकी रेसिपी मैं कभी और आपको दूंगी। और साथ में मैंने सैलड सर्व किया है, जो कि इसके साथ खाने के लिए बहुत अच्छा लगता है। ठेचा जो है बहुत ही चटपटा है, तीखी मिर्ची वाला है, तो ज़्यादा मज़े का लगता है। तो बस रेसिपी इंजॉय करें फ्रेंड्स। एक बार आप मुझे श्योर दें कि आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे और जब आप ट्राई करेंगे तो मुझे अपने कमेंट भी शेयर करेंगे। इसी तरह की रेसिपी और भी मेरे चैनल पे हैं फ्रेंड्स, तो आप जाएँ देखें, चैनल विजिट करें, आपको बहुत पसंद आएंगी। और इसी के साथ में आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। साथ ही बेल नोटिफिकेशन का आइकन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे मेरी वीडियो की सारी लेटेस्ट अपडेट, सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचेगी। चलिए फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार, बेहद आसान और ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.